बहुत पहले किसी समझदार इंसान ने मुझसे कहा था कि मुर्खों से कभी मत उलजना क्योंकि वो तुम्हें उस इस्थिती में पहुचा देंगे जिसके बारे में तुमने कभी सोचा भी न होगा और आज मैं अपने जीवन के अनुभव से ये कह सकता हूँ कि ये सत खी समझदारों के लिए इशारा ही काफी होता है इसलिए आप अपने जीवन में कभी भी किसी भी मुर्ख वैक्ति से न उल्जें उसे जो बोलना question do उसे कहने दे, कभी उसको ना किसी परकार का जवाब दे और ना ही उससे कोई आर्गुमेंट करें भले ही आप चाहे कितने भी पढ़े लिखे क्यों नहों, कितने ही समझधार क्यों नहों लेकिन आप एक मुर्ख से मात खा जाईएगा क्योंकि एक मुर्ख का कोई इज़त नहीं होता है, कोई पर्तिष्ठा नहीं होता है उसकी सुचबूच तो छोड़िये, उसके सोच विचाट तो छोड़िये वो इतना कर्महीन होता है कि उसे ये तक पता नहीं होता कि उसे करना क्या है, क्या सही है, क्या गलत है ऐसे में केवल और केवल उसका एक ही लक्ष रहता है कि सामने वाले को किस तरीके से गिराया जाए चाहे उसके लिए उसे कोई भी हग या कोई भी सीमा क्यों न पार करनी परे वो आपको बीच सड़क पे भी नंगा करने से या खुद नंगा होने से नहीं हिचखिचाएगा उसके जीवन का उड़ेश अपने जीवन को जीना नहीं बलकि दूसरे के जीवन को भरष्ट करना होता है इसलिए जब कभी भी आपको आपके जीवन में मुर्खों से सामना हो तो पतली गली से बच के निकल जाने में ही समझधारी है इसी में आपका कल्यान है